नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है apnapharmazone के एक नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज हम बच्चों के गले, नाक, कान, फेफड़ों से संबंधित समस्याएं, साथ ही साथ कई प्रकार की एलर्जिक कंडीशंस को ठीक करने में दी जाने वाली दवाई Monticope syrup के बारे में जानेंगे। इस वीडियो में जानेंगे Monticope को कौन सी कंपनी बनाती है, इसके पॉपुलर ब्रांड्स क्या हैं, यानी ये है मार्केट में और कौन से सब्सटीट्यूट इसके अवेलेबल है, इसकी कीमत कितनी है, इसे डॉक्टर कौन कौन सी बीमारी में देते हैं, इसके side-effects क्या हैं, और वीडियो के अंत में जानेंगे हम अपने बच्चों को यह कितनी डोज में दे सकते हैं। तो बने रहें वीडियो के अंत तक ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन छूट ना जाए। Monticope suspension एक कॉम्बिनेशन ड्रग है। इसमें montelukast और Levocetirizine दो केमिकल कंपाउंड प्रेजेंट है। Montelukast 4 मिलीग्राम और Levocetirizine 2.5 मिलीग्राम पर 5 ml की स्ट्रेंथ से प्रेजेंट है। Montelukast एक leukotriene antagonist है जो कि leukotriene नाम के केमिकल मैसेंजर्स को ब्लॉक करके काम करता है, जिससे नाक तथा श्वास नली में सूजन कम हो जाती है और लक्षणों से राहत मिलती है। वहीं Levocetirizine एक एंटीहिस्टामिन है जो कि हिस्टामिन्स नाम के केमिकल्स को ब्लॉक करके काम करता है, जिससे नाक का बहना, छींकों का आना, नाक और आँख से पानी का आना तथा अन्य एलर्जिकल रैशेज वगैरह को रोककर काम करता है। Monticope suspension मैनकाइंड द्वारा बनाया गया एक पॉपुलर ब्रांड है। यह 30 ml और 60 ml के पैक में उपलब्ध है। 30 ml पैक का प्राइस लगभग सैंतालीस रुपये है, वहीं 60 ml के पैक का MRP 93 रुपीज़ के आसपास है। ब्रांड, एरिया और डॉक्टर वाइज बदलते रहते हैं। इसके कुछ popular substitutes Montair LC kid suspension है जो सिप्ला द्वारा बनाया गया है, जाइजाल एम सस्पेंशन डॉक्टर रेड्डीज द्वारा बनाया गया है, मॉन्टस ओरल सस्पेंशन जो कि फ्यूरेट्स कंपनी द्वारा बनाया गया है, लीवोकास्ट भारत सीरम द्वारा बनाया गया है। आपके एरिया में कोई भी सस्पेंशन जिसमें montelukast और Levocetirizine का कॉम्बिनेशन हो, आप उसे ले सकते हैं। आप जानते हैं इसके यूजेस को। यह एलर्जिक कंडीशंस जैसे नाक से पानी का आना, खांसी का होना, नाक का बंद हो जाना, हल्की सूजन हो जाना नाक के अंदर, सांस लेने में बच्चों की दिक्कत का हो जाना, बच्चों द्वारा खांसी का हो जाना, बच्चों में ड्राई कफ का हो जाना यानी सूखी खांसी का हो जाना, जो खांसी एक बार शुरू हो फिर बच्चा खांसता रहे काफ़ी देर तक, बच्चों को ब्रोंकियल अस्थमा हो जाना यानी कि लंग्स में इन्फ्लेमेशन सूजन का हो जाना, बच्चों में कई प्रकार की स्किन एलर्जीज का होना, जैसे स्किन का सूज जाना, स्किन पे रेडनेस का हो जाना, छोटे छोटे से दाने का हो जाना, स्किन पर चकत्ते टाइप का हो जाना, ज़्यादा स्किन पर खुजली का होना, बच्चों में सीजनल कोल्ड का होना, जैसे सीज़न बदलने पर बच्चों को कोल्ड हो जाती है, नाक से पानी, आँख से पानी आने लग पड़ता है, ऐसी कंडीशन में भी यह दिया जाता है। बच्चों में साइनस की इन्फ्लेमेशन हो जाना, साइनसाइटिस हो जाने पर भी यह सिरप दिया जाता है। कोई इंसेक्ट अगर बच्चों को काट ले जिससे उस जगह पे सूजन हो जाए, लालिमा हो जाए, ऐसी स्थिति में भी यह दिया जाता है। अगर बच्चे कोई चीज़ पानी से निगल लें, उस कंडीशन में भी यह allergy से बचाने के लिए दिया जाता है। बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स की, तो इससे माउथ का ड्राइनेस हो जाना यानी मुंह में सूखापन हो जाना, इस दवाई को लेने के बाद बच्चों में sleepiness का होना यानी नींद का आना, बच्चे काफ़ी देर तक सोते रहते हैं, तो इससे डरने की कोई बात नहीं है। अगर हम जब इसे डिसकंटिन्यू करेंगे तो यह यथास्थिति दोबारा से वैसी हो जाती है। बच्चों का इसको लेने के बाद चक्कर का आना यानी कि dizziness हो जाना, बच्चों में सुस्ती का होना, diarrhoea हो जाना, डिसेंट्री हो जाना, जीआई डिस्टर्बेंस हो जाना जैसे छोटे मोटे लक्षण आते हैं जो कि इस सिरप को डिसकंटिन्यू करने के बाद सामान्य हो जाते हैं। इसकी डोज बच्चों की एज और वेट के अकॉर्डिंग दी जाती है। अभी हम बात करेंगे बच्चों की एज के अकॉर्डिंग दी जाने वाली डोज की। यह छः महीने से एक साल के बच्चे को दो एम एल से लेकर के साढ़े तीन एम एल तक दिन में एक बार दी जाने की सलाह दी जाती है। वहीं अगर बच्चा हमारा एक साल से दो साल तक का है तो हम इसे पाँच एम एल दिन में एक बार दे सकते हैं। इसकी डोज पेशेंट की स्थिति के ऊपर निर्भर करती है। अगर स्थिति ज़्यादा ख़राब है तो डॉक्टर इसे दिन में दो बार भी देने की सलाह देते हैं। तो यह था Monticope suspension के बारे में एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालना। अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक गुड बाय।